दोस्तो अपने अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर लें और बगल वाले घंटे को भी दबादें क्योंकि हम लाते रहते हैं नए-नए बिजनिस आइडियाज और नएनी जैनकारी के वाला के लिए दोस्तो आज हम आपको बताते हैं इस बिजनिस के वारे में उससे पहले याद दिला दें कि आपने अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के ठीक नीचे सब्सक्राइब का लाल बटन है उस पर क्लिक करके आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें साथ ही घंटी जै सारा नोटिफिकेशन बेज दिये जाएगा आज हम बात कर रहे हैं पेपर ग्लास बनाने के विजनिस के बारे में जी हां दोस्तों पेपर ग्लास यानि की कागज के ग्लास बनाने का विजनिस आपने देखा है कि जिस तरह से पॉलिथिन को बेंड किया गया है पॉलिथिन पर प्रत्वन लगाया गया है उसके बात से कागज के ध्योग है ना वो काफी तेजी से तरकी कर रहा है तो इसी को ध्यान में रख करके आज आपके लिए हम लाए हैं पेपर कप बनाने के बेवसाई के बारे में जानकारी तो पेपर कप बेवसाई एक ऐसा बेवसाई है जिसको कहीं भी और कोई भी शुरू कर सकता है और ये एक बहतर विकल्प हो सकता है ये गलास निर्माण पर्याबरन और स्वास्त दोनों के लिए ही अनकूल माना जाता है और इसकी खासवात यह है कि इस गलास को नश्ट भी किया जा सकता है इसके लावा अगर अब कॉलिथिन वाला गलास होता है ना उसको नश्ट नहीं किया जा सकता इसको आप आसानी से नश्ट कर सकते हैं और तेजी के साथ बदलती जीवन से लिए के साथ ही पेपर ग्लास का उपयोग दिन बदिन बढ़ता जा रहा है इसको आप कोफी की दुकानों, होटलों में, सुपर मार्केट, सेश्चिक संस्तानों, केंटीन आदे में इसको आप बड़े आसानी से देख सकते हैं साथ ही साथ साधी विवाह पार्टियों में भी आप इसका उपयोग होते हुए देख सकते हैं तो क्यों ना आप भी इस बिजनिस को शुरू करके एक अच्छा खासा फ्रॉफिट कमा सकें और साथ ही अपनी आर्थिक स्थिति को भी मजूद कर सकें तो इसके लिए आपको आवाशकता होती है सबसे पहले मसीन की मसीन जिससे के कागज के या फिर कहें के पेपर के कप बनाए जाते हैं और दूसरा आपको कच्छी समगरी की आवाशकता होगी यह कच्छी समगरी पेपर होता है जिसके कि मूम या फिर पॉलिथिन कोटेड होती है जिससे कि इसमें कोई भी सामान भरा जाए तो उसको कागज घीला ना हो उसके दौरा इसलिए इसको कोटेड किया जा सकता है यह आपको बड़ी आसानी से मार्केट में मिल जाते हैं जब आप पेपर के कप बना लेते हैं उनको सेल करना होता है तो उससे पहले आपको बता दें कि इसकी लागत कितनी आती है जब आप देगी दो तरीके से कागज से के गलास को बनाया जा सकता है इसमें एक तो प्रिंटेड पीपर कप होते हैं और दूसरा प्रिंटेड पीपर कप जो होते हैं उनकी लागत आपको लगबग 60 पैसे परफीस की पड़ती है जिसको आप मार्केट में 1 रुपे परफीस के शाब से सेल करते हैं दूसरा प्लेन पेपर कप होते हैं उनकी कोश्ट लगबग 30 पैसे पड़ती है जिसको आप 80 पैसे प्रतिपीस के एसाब से मार्केट में सेल कर देते हैं तो दोस्तो इस बिजनिस में काफी स्कोप है काफी प्रॉपिट है इसके लिए आपको सबसे पहले अपने बिजनिस का रेजिस्टेशन कराना होगा MSME, से आप इसका रेश्ट न करा सकते हैं, या फिर अपने जला उद्योग केंद्र या फिर खादी ग्राम उद्योग वोर्ड से भी संपर्ग कर सकते हैं, वहां से आपको इसके सारी जानकारी मिल जाएगी, इन गिलासों को बनाना काफी आसान है इसको बनाने के लिए सबसे पहले गिलास के आकार के कटिंग पॉले कोटेड पेपर मसीन में लगता है जो कि हलका गीला होता है इसको गोल कौन बना देती है मशीन दूशे चल्ड में इसके कागज के जो होता है उसके गोल तली लगती है उसके नीचे जब तली लग जाती है तो उसके बाद ग्लास की जांच प्रक्रिया कर यह एक जगह एकत्रित हो जाते हैं वहां से कोई भी इसको वरकर लेकर के एकटा कर सकता है और इसकी पेकेजिंग कर सकता है आप जिससे साबसे बिजना चाहते हैं वो इससाबसे इसकी पेकेजिंग कर सकते हैं अगर आप मसीनरी चाहते हैं कहां से मिलेगी तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने कंपनी का नमबर दिया हुआ है आपको वहां से नमबर लेकर के कंपनी को कॉल कर सकते हैं और मसीन की कीमत के बारे में जान सकते हैं साथ ही रोग मटेल के संबंद में भी जानकारी ले सकते हैं अगर आपको यह जानकार यह अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी जैसे दिखने वाले बटन को भी जरूर दबादें जिससे कि आपको आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता है हम आपके लिए भीजनेस रेटेट